Hello everyone, मैं हूँ Krishna और मेरे चारान इंपेल साइनस अकर्मी में आपका स्वागत है तो आज हम देखने वाले हैं NCRT Class 8, Exercise 6.3 और Question No. 7 चले देखते हैं Question No. 7 क्या पोच रहा है The student of Class 7 of school donates 2401 in all for the Prime Minister Fund Prime Minister National Relief Fund Each student donate as many as rupees as the student in the class Find the number of student इसमें क्या बोला है कि Class 7 का student 2401 रुपया जमा करता है Prime Minister Fund के लिए और हर student उतना ही amount देता है जितना की class में student है तो चले इसे देखते हैं Let the total number of student be x and let the amount paid by each student be x. क्योंकि जितना number of student है उतना ही amount पे करेगा और इस दोनों को multiply अगर और दोनों को multiply करने से x into x और total amount हमारा कितना जमा हुआ है 2401 This means x square equal to 2401 और x equal to root over 2401 तो अब हम इसका square root निकालेंगे और हम पता करेंगे कि कितना student है तो चलिए हम इसे prime factorization से square root निकालते है 2401 का और ये 7 से divide होने वाला है 343 फिर ये 7 से divide होने वाला है 49 फिर ये 7 से divide होने वाला है 7 और ये 7 से divide तो हमारा जो 2401 का जो prime factorization हो गया 7 into 7 into 7 into 7 और इस दोनों को pair करेंगे और हर pair में से एक digit लेंगे इसमें से 7 और इसमें से 7 तो ये हो जाएगा 49 तो हमारा जो ये square root निकला इसका कितना है 49 तो ये 49 number of student और ये हम x क्या मान के चले थे x जो है number of student था और x जो है amount paid by the student और x वो भी था कि एक student कितना pay करता है तो हम यह x का value इसका square root हुआ तो होता है और इसका square root हमने निकाल लिया 49 तो इसका मतलब जो class में student 49 है और हर student कितना pay करेगा 49 तो यही question था ये बहुत ही आसान है थैंक यू और अगर हमारे चैनल पर आप नए है तो like और subscribe जरूर करें टूसे बहुत पही हर तो हमार टार माश्ञिए रग़ज करें तो हमार ुप गरूर करूर ये यूरर तो Gulभर करें करें लो दो को क有 गयत óक है